Hello everyone, welcome back to the channel. And आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे कैसे बनाते हैं एक promo video for beauty products. So ये जो वीडियो ये बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है आप लोगों के लिए, क्योंकि मैं अपना डिज़ाइन किया हुआ एसेट्स आप लोगों को दूंगा एंड उसके साथ साथ जो मॉकअप मैं यूज़ करता हूँ वो भी मैं प्रोवाइड करूँगा। जो ये मॉकअप है उसको कैसे एडिट करते हैं ये भी बहुत सारे लोगों ने मेरे से पूछा था। आप लोगों को सिर्फ जाना है इस वाले लेयर पे जो कि है एडिट डिज़ाइन here, and यहाँ पे जाके डबल क्लिक करना है एंड उसके बाद आपका कोई भी अगर डिज़ाइन होगा उसको प्लेस करना है एंड प्रेस करना है कंट्रोल एस। देन उसके बाद क्या होगा, ये जो डिज़ाइन है ये ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगा मेन डिज़ाइन में, ठीक है। अगर आप लोगों को ये वाला वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना एंड कमेंट करना। एंड अगर आप लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं हर वीक न्यू वीडियोस डाल रहा हूँ एंड ये जो वीडियोस है आप मिस नहीं करना चाहोगे। So with that said let's begin. तो सबसे पहले क्या करेंगे, जो आप लोग देख सकते हो कि डिज़ाइंस के जो एसेट्स है वो मैंने इंपोर्ट कर लिया है ऑलरेडी। एंड उसके बाद मैं क्या करूँगा, जो एसेट वन है जो कि हमारा पोडियम है उसको मैं इंपोर्ट कर लूँगा अपने मेन कंपोजिशन के अंदर, देन उसको यहाँ पे प्लेस कर दूंगा, ठीक है। देन उसके बाद क्या करना है, जो आपने प्रोडक्ट है उसको आपको ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना है एंड इसका जो स्केल है उसको भी मैं छोटा कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पे प्लेस कर दूंगा, ठीक है। अब उसके बाद क्या करेंगे, हमारा जो बैकग्राउंड है उसको डिज़ाइन करना है, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, रेक्टेंगल टूल को सिलेक्ट कर लूँगा एंड जो फिल कलर है उसको मैं ले लूँगा कुछ इस तरह से, ये वाला कलर, पोडियम का जो कलर है वो मैं चूज़ कर लिया, ठीक है। एंड इस तरह से एक शेप आपको बना लेना है, इसको लेके जाना है सबसे नीचे। देन मैं फिर से सिलेक्ट कर लूँगा रेक्टेंगल टूल एंड जो फिल कलर है इस टाइम मैं ये वाला कलर यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है। एंड इसको मैं इस तरह से ड्रैग कर लूँगा एंड देन उसके बाद मेक श्योर कि आपका जो स्नैपिंग है वो टर्न ऑन है एंड इस तरह से इसको ड्रैग कर लेना है। देन उसके बाद मैं क्या करूँगा, जो प्रोडक्ट इमेज है उसके ऊपर मैं ऐड कर लूँगा ड्रॉप शेडो एंड यहाँ पे जाके एक बहुत ही मिनिमल सा शेडो आपको ऐड करना है एंड जो हमारे पोडियम है उस पर भी मैं जाके ड्रॉप शेडो ऐड कर लूँगा एंड इस बार जो कलर है वो मैं ये वाला कलर लूँगा। अब उसके बाद आपको जाना है डिज़ाइन एसेट्स के अंदर, जो मैंने आप लोग को वेक्टर फाइल दिया था वो आप देख सकते हो। तो उसको मैं क्या कर लूँगा, मैं तीनों लेयर को सिलेक्ट कर लूँगा एंड प्रेस करूँगा control C to copy them, then यहाँ पे जाके मैं पेस्ट कर लूँगा, ठीक है। अब उसके बाद क्या करेंगे, जो लीव्स है उसको प्रॉपरली पोजीशन कर लेते हैं अभी। सो जो बिग लीव्स है उसको मैं यहाँ पे रखना है एंड तीनों लेयर को मुझे लेके जाना है सबसे नीचे, ठीक है। देन जो स्मॉल है लीफ है उसको मैं यहाँ पे प्लेस कर दूंगा। देन उसके बाद मैं क्या करूँगा, जाऊँगा पेन टूल को सिलेक्ट कर लूँगा एंड जो इस टाइम फिल कलर है उसको मैं सेट कर लूँगा वाइट पे, पॉइंट ले लूँगा एंड मैं फिर शिफ्ट प्रेस करके यहाँ पे क्लिक करूँगा ताकि एक स्ट्रेट लाइन बन जाए, ठीक है। एंड देन यहाँ पे जाना है मेरे को एंड फिर से यहाँ पे मैं ड्रैग कर लूँगा। ओके एंड मेक श्योर कि आपका जो लाइनिंग है वो प्रॉपरली मैच हो। एंड उसके बाद क्या करना है, जो फिल है फिल को हमें ऑफ करना पड़ेगा। जो स्ट्रोक है उसको सेट करना है सॉलिड पे, ठीक है। अब उसके बाद मैं फिर से पेन टूल को सिलेक्ट कर लूँगा एंड मैं यहाँ पे जाके एक इस तरह से शेप बना लूँगा। ओके, सो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। देन उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे जाके मैं ऐड कर लूँगा टेक्स्ट। लुक्स प्रिटी कूल। अब जो थर्ड लीफ था ना, वो वाला लेयर को मैं फिर से डुप्लीकेट बना लूँगा बाय प्रेसिंग कंट्रोल डी। इसको मैं लेके जाऊँगा सबसे ऊपर, देन इसको मैं यहाँ पे प्लेस कर दूँगा। एंड एंड में मैं क्या करूँगा, जो शेप लेयर है उस पर जाके मैं ऐड कर लूँगा एक नॉइस इफेक्ट। जो नॉइस प्रॉपर्टी है उसमें जाके मैं ऐड कर लूँगा टेन। एंड सिमिलरली यहाँ पे भी जाके मैं ऐड कर लूँगा नॉइज़ एंड इसको सेट कर दूँगा टेन पे, ठीक है। सो ये जो सीन है हम लोग ऑलरेडी बिल्ड कर चुके हैं। अब क्या करेंगे, सीन के जो एलिमेंट्स है हम लोग हर एक एलिमेंट को एनिमेट करने वाले हैं, ठीक है। सो उसके लिए मैं ये दो लेयर को सिलेक्ट कर लूँगा एंड प्रेस करूँगा पी, देन पोजीशन पे की फ्रेम सेट कर लूँगा, इसको थोड़ा आगे प्लेस कर दूंगा अराउंड फिफ्टीन फ्रेम्स। एंड यहाँ पे जाके मैं जो ऊपर का लेयर है उसको मैं इस तरह से ड्रैग कर लूँगा एंड कुछ एंड जो नीचे के लेयर है उसको भी मैं ड्रैग करके बाहर कर लूँगा, ठीक है। देन दोनों की फ्रेम को सिलेक्ट करना है, प्रेस करना है एफ नाइन, जाना है ग्राफ एडिटर पे एंड यहाँ पे जाके मैं जो ये हैंडल है इसको इस तरह से ड्रैग कर लूँगा जस्ट लाइक दिस। सो इससे क्या होगा, पहले स्पीड कम होगा देन वो सडनली इंक्रीज कर देगा, ठीक है। अब उसके बाद क्या करेंगे, जो हमारे पोडियम है ये वाला लेयर को हमें एनिमेट करना है, तो उसके लिए मैं प्रेस करूँगा एस एंड यहाँ पे जाके एक स्केल पे की फ्रेम सेट कर लूँगा। देन थोड़ा आगे जाऊँगा एंड इसको कर दूंगा ज़ीरो। अब दोनों की फ्रेम को सिलेक्ट कर लेना है एंड मैं यूज़ कर रहा हूँ की फ्रेम विंगमैन, ये एक फ्री एक्सटेंशन है, आप लोगों को पता ही होगा एंड इससे वर्क फ्लो बहुत ही ईजी हो जाता है। देन उसके बाद क्या करना है, जो हमारे प्रोडक्ट है उसको हमें एनिमेट करना है, तो उसके लिए मैं पी प्रेस करूँगा एंड पोजीशन पे की फ्रेम सेट कर लूँगा, इसको थोड़ा आगे लेके जाऊँगा एंड दिस टाइम मैं प्रोडक्ट को ऊपर ले लूँगा इस तरह से, ठीक है। देन की फ्रेम को सिलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ पे क्लिक करूँगा to easy ease those key frames. I think ये बहुत ही फास्ट हो रहा है तो इसको थोड़ा और आगे लेके जाते हैं। देन उसके बाद क्या करना है, जो हमारे लीव्स है उसको हमें एनिमेट करना है। सो, सबसे पहले मैं जो बिग लीव्स है उसको मैं पोजीशन कर लूँगा एंड स्मॉल लीव्स को यहाँ पे एंड जो थर्ड लीफ है उसको मैं यहाँ पे पोजीशन कर लूँगा। देन उसके बाद क्या करेंगे, big leaf, small leaf and third जो लीफ है सबको मैं सिलेक्ट कर लूँगा एंड यहाँ पे क्लिक करूँगा ताकि ये सोलो हो जाए। देन उसके बाद जाना है पैन बिहाइंड टूल पे एंड जाके मैं हर एक लेयर को सिलेक्ट कर लूँगा एंड जो इसका एंकर पॉइंट है उसको हमें यहाँ पे सेट करना है ताकि जो एनिमेशन है उसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो हमेशा ये रहे। अब एंकर पॉइंट को पोजीशन करने के बाद मैं तीनों लेयर को सिलेक्ट कर लूँगा एंड प्रेस करूँगा एस, देन स्केल पे की फ्रेम सेट कर लूँगा, थोड़ा आगे जाऊँगा, यहाँ पे जाके मैं कर लूँगा इसको ज़ीरो, ठीक है।
अब जो ये की फ्रेम्स है इसको थोड़ा अलाइन कर लेते हैं प्रॉपरली। देन उसके बाद जो ये सोलो था उसको मैं अनसोलो कर दूंगा। देन उसके बाद क्या करेंगे, जो हमने ये वाला बार बनाया था उसको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करूंगा, देन जाऊंगा ऐड बटन पे, जाके मैं ऐड कर लूंगा ट्रिम पाथ, ठीक है। देन जाना है ट्रिम पाथ के ऑप्शन पे एंड जो एंड है यहाँ पे की फ्रेम सेट कर लेना है, इसको थोड़ा आगे प्लेस कर देंगे। यहाँ पे जाके मैं जो एंड प्रॉपर्टी है उसको कर लूँगा जीरो पे सेट। देन दोनों की फ्रेम को मैं सिलेक्ट कर लूँगा एंड इसको ईजी कर दूंगा। अब हमें ये वाला जो एलिमेंट था इसको भी एनिमेट करना है। देन इसके लिए मैं क्या करूँगा, पैन बिहाइंड टूल को सिलेक्ट कर लूँगा एंड एंकर पॉइंट को मैं यहाँ पे पोजीशन कर लूँगा। देन प्रेस करना है एस एंड स्केल पे जाके एक की फ्रेम सेट कर लेना है, इसको कर देना है थोड़ा आगे प्लेस एंड यहाँ पे जाके मैं कर लूँगा इसको जीरो पे सेट। एंड उसके बाद ये जो दो लिप्स है इसको भी हमें एनिमेट करना है, तो उसके लिए मैं फिर से पैन बिहाइंड टूल को सिलेक्ट कर लूँगा एंड इसका जो एंकर पॉइंट है इसको मैं यहाँ पे प्लेस कर दूंगा एंड सिमिलरली इसका जो एंकर पॉइंट है इसको भी मैं यहाँ पे प्लेस कर दूंगा। देन उसके बाद दोनों लेयर को सिलेक्ट कर लेना है एंड प्रेस करना है एस, फिर से यहाँ पे जाके हम लोग एक की फ्रेम सिलेक्ट कर लेंगे एंड इसको मैं कर दूंगा जीरो पे सेट। सो एक बार देख लेते हैं अभी तक कितना हुआ। Okay, so it's looking pretty cool. And उसके बाद क्या करेंगे, जो एक्चुअल में हमारे पास जो लिप्स है ना ये बहुत ही स्टैटिक लग रहा है, सो उसको एक मोशन देना है, उसको एक थोड़ा काइंड ऑफ रियलिस्टिक लुक देना है। तो उसके लिए क्या करूँगा, मैं जाऊँगा पपेट टूल को सिलेक्ट कर लूँगा, ये वाला टूल, इसको कहते हैं पपेट टूल। जाके मैं यहाँ पे एक पॉइंट सिलेक्ट कर लूँगा एंड यहाँ पे भी एक पॉइंट सिलेक्ट कर लूँगा। देन थोड़ा आगे जाऊँगा एंड दिस टाइम मैं इसको इस तरह से मूव कर लूँगा, बहुत ही एक मिनिमल इसको मूवमेंट देना है, ठीक है। देन थोड़ा और आगे जाऊँगा एंड इसको मैं इस तरह से फिर से ट्रैक कर लूँगा। तो इससे क्या होगा, इसमें एक थोड़ा मूवमेंट आ जाएगा यानी ये अच्छा दिखेगा। सो देखो, देख सकते हो कि ये कुछ इस तरह से मूव कर रहा है, राइट। एंड इसको कंटिन्यूअसली मूवमेंट देने के लिए क्या करना है, यहाँ पे जाना है एंड यहाँ पे जाके मैं ऑल्ट एंड लेफ्ट क्लिक करूँगा। देन उसके बाद मैं टाइप कर लूँगा लूप आउट। देन उसके अंदर जाके मैं टाइप कर लूँगा पिंग पोंग, एंटर। सो इससे क्या होगा, ये continuously throughout the composition ये एनिमेट होता रहेगा, ठीक है। सिमिलरली हमें हर एक लिप्स को कर लेना है एंड उसके बाद ये जो डिज़ाइन है ये कुछ इस तरह से दिखेगा। देन आप देख सकते हो। सो उसके बाद ये जो मूवमेंट है ये थ्रू आउट द फ्रेम चलता रहेगा, आप लोग नोटिस कर सकते हो, ठीक है। देन उसके बाद क्या करना है, ये जो कंपोजिशन है सबको कर लेना है प्रीकॉम्प एंड प्रीकॉम्प करने के बाद इसको मैं नाम दिया है सीन वन। वहाँ पे जाके आपको सीन वन को ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना है एंड इसी का एक डुप्लीकेट बनाना है by pressing control D and this time इसको मैं यहाँ पे प्लेस कर दूंगा, ठीक है। एंड राइट क्लिक करूँगा, जाऊँगा टाइम पे, जाके जो है टाइम रिवर्स लेयर इसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा एंड जाके स्ट्रेच पे जाके इसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा माइनस थर्टी पे, ठीक है। एंड देन इसको यहाँ पे मैं प्लेस कर लूँगा। तो इससे क्या होगा, हमारे जो एनिमेशन है उसका हमें एक animation in and animation out effect मिल जाएगा।
So just like this and ये कंटिन्यूसली चलता रहेगा। सो आई होप आज आपने कुछ नया सीखा होगा एंड अगर आप लोग को ये वाला वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो ज़रूर लाइक करना, कमेंट करना। तो with that said, this is Shubham Pramanik signing off and I will see you in the next video. तब तक के लिए keep animating, keep smiling, good bye.